ट्रेलर क्या बवाली था बट मूवी वो मैच नहीं कर पाई हमने किया था इसका कंपैरिजन बाउबली जैसी मूवीयों से पर वो हमारी एक गलती थी तो चलिए शुरू करते हैं मूवी रिविव आफ शायरा निरसिंभा रडी का इस मूवी की लेंथ इतनी जादा है 2.85 आर्स की इसकी लेंथ है जो की हम लोगों का दिमाग खा जाती है तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं स्टोरी की तो स्टोरी में कुछ भी नया नहीं ट्राइ किया गया है वही old concept है, वही पुराना concept है उसको redesign कर दिया गया है वही एक देश भक्ती वाला scene है एक warrior होता है, मतलब एक freedom fighter जो की first freedom fighter होता है और अंगरी जो के खिलाफ आवाज उठाता है इसमें रानी लक्षमी बाई का भी cameo है और भी बहुत कुछ है उसकी बात करते है like एक freedom fighter को बहुत ज़ादा बढ़ा चढ़ा कर दिखाना it's okay आप बढ़ा चढ़ा कर दिखाए पर बहुत ज़ादा बढ़ा चढ़ा कर भी नहीं दिखाए कि जो दिमाग के ऊपर से निकलने लगे like he is not human, he is God साथ सी भी बात है कि स्टोरी में कुछ भी नया नहीं ट्राइ किया गया है वही पुरानी सी स्टोरी है स्क्रीन प्ले भी कोई दमदार नहीं है इस मुवी का अब इसके बात करते हैं एक्टिंग की तो इसमें भी कुछ बहुत जादा अच्छी बाते नहीं है सबसे पहली बात चिरन जीवी सर जिनके लिए हैट्स ओफ बहुत अच्छी एक्टिंग की है पूरी की पूरी स्टोरी और मुवी इनके ही एराउंड इर्द गिर्द खूंती है अब आप बात करने वाले होंगे अमिताब बच्चन की झी नहीं, उनकी एक्टिंग में कोई दम नहीं था अब आप बोलेंगे कि यह क्या बोल रहा है सच में, उनको स्क्रीन ओन टाइम ही नहीं दिया गया तो वो कहां से अपनी ऐक्टिंग स्किल्स दिखा दे अब मूवी में उनको time देना चाहिए, ऐसे scenes देने चाहिए, जहाँ पर वो अपनी acting skills दिखा सके जब वो दिया ही नहीं गया है, तो कैसे दिखा देंगे अपनी acting skills मूवी में तो उनके लिए अगर आप यह movie देखने जाए तो बहुत बड़ी disappointment होने वाली है बहुत जादे screen on time नहीं मिला, इसके अलावा बहुत जादे कुछ है दे तीसर नाम में बात इसमें करना चाहूँगा, तमन्ना की, तमन्ना भाटिया जिनका रोल काफी interesting है, काफी अच्छा है, surprising है ऐस रानी लक्षमी भाई वो आती है, बहुत अच्छे action scenes करती है उन्होंने बाहु बली जैसा यहां पर भी अपना जल्वा दिखाया है, बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने, इसके अलावा नैना तार का character, वो भी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे skills उन्होंने भी दिखाए है और बहुत अच्छा काम उन्होंने भी किया है सबसे जादे स्क्रीन ओन टाइम नैना तार और चिरन जीवी सर को भी मिला है जो की शाइरा का करेक्टर नहीं भार है और भी बहुत बड़ी स्टार कास्ट है बहुत सारे बड़े बड़े नाम है बट इतना पावर्फिल काम किसी का नहीं है बिकाज उनको स्क्रीन ओन टाइम ही नहीं मिला ऐसे सीन्स ही नहीं दिये गए कि वो अपनी स्किल्स दिखा सके अब बात करते हैं background score की और music की तो देखिए music तो मेरे को disappointed लगा बहुत जाद कोई music नहीं था जो था वो बहुत जादा अच्छा नहीं था इसके बाद background score की तो हाँ background score इस movie का अच्छा था decent था जो सुनने में ठीक लग रहा था कहीं से भी ऐसा नहीं लग रहा था कि background score कहीं से चेपा गया हो इसके अलावा आप बात करते हैं direction की direction काफी weak है इस movie का या फिर ये कहें कि screenplay weak है तो director ने बहुत जादा कमाल नहीं दिखा पाए क्योंकि director ने तो अपनी तरफ से काफी कोशिश की है movie को अच्छा बनाने की first half of movie is like too much boring मतलब काफी boring है but interval होने से पहले एक climax खुलता है जिसको देखके ये लगता है कि हाँ second half में movie interesting हो जाएगी but वो काफी हद तक होती भी है but बहुत जादा नहीं होती है but ending की 30 minute पूरे के पूरे पैसा वसूल है मज़ा आ जाती है action packed है और action scenes को बहुत अच्छी से choreograph किया गया है कहीं पर भी ऐसा नहीं लगा कि over दिखा दिया कि बहुत बेकार दिखा दिया काफी अच्छा है action भी इस movie का और last 30 minutes heads off आप बात करते हैं visuals की and VFX की तो देखिए VFX इस movie का बहुत ज़्यादा शांदार तो नहीं था वो देखकर ही पदा चल रहा था बट वहीं पे visuals एक number थे इस movie की जो देख के लग रहा था कि हाँ पैसे तो खर्च किये गए है 270 करोड रुपए पुरे पैसा वसूल है इसके visuals बहुत अच्छे हैं background scenes बहुत अच्छे हैं जो बिल्कुल देख के reality जैसा feel होता है कि हाँ history में हमारी country ऐसी होगी ऐसा कुछ होगा scene जो बिल्कुल realistic और बहुत अच्छा और logical लगता है final opinion देखिए अगर action देखने का मने तो war लगी हुई है अगर कुछ different देखने का मने है तो joker लगी हुई है बट अगर आप चिरंजीवी fan है यह definitely आपके लिए है और आपको कुछ historical और historical movies पसंद है तो यह movie आपके लिए है इसके अलावा इसमें कोई तीसरा ऐसा point नहीं है कि मैं इसको suggest कर सकूँ आपको देखने के लिए अगर इस movie को ऐसा audience देखेंगे तो शायद आपको यह ठीक ठाक entertain करके जाए वो भी killer वाले entertain करके नहीं जाएगी यह मेरी guarantee है एक बार देखिएगा उसके बाद बोलिएगा because movie बहुत जादा body disappointment साबित हुई है इतनी भी जादा कुछ खास नहीं है अगर आपको ऐसी वीडियोज पसंद आती है तो हमारे चैनल को subscribe कर दीजिए और bell icon भी दबा दीजिए हो सकते तो share भी कर दीजिए